Hello friends, LGR study के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपको जानकारी दे दें कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम की बेहतर तैयारी के लिए LGR study inter पर ऑब्जेक्टिव सेशन शुरू हो चुका है और ये ऑब्जेक्टिव सेशन का तीसरा वीडियो है। तो आप लोग फटाफट से जाकर के इस सेशन को ज्वाइन करेंगे। वीडियो यदि अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और LGR study को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको तैयारी में बेहतर सपोर्ट मिलने वाला है। वहीं LGR study को ज़रूर डाउनलोड करें। इसके बारे में हम आगे बताएंगे कि कितनी सारी बेहतर सुविधाएं आपको यहां से प्राप्त हो रही है। बहुत ही अच्छा सपोर्ट LGR study app से आपको मिल रहा है। फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें जहां से आपको PDF भी प्राप्त हो जाएगा और बहुत सारी जानकारी मिलती रहेगी। इंस्टाग्राम पर जाकर के हमें फॉलो कर सकते हैं। और यदि और भी बेहतर तैयारी करना चाहते हैं तो हमारा वेबसाइट W W dot L G R study dot com को विजिट करके आप यहाँ से भी तैयारी प्रिपेयर कर सकते हैं। अब आइए आगे बात करते हैं आज के हेडिंग की। तो पुरातत्व एवं प्राचीन भारत आज का हेडिंग है। मौर्य काल से गुप्त काल तक का राजनीति एवं आर्थिक इतिहास, ये आज का हमारा टॉपिक है। इसी के ऑब्जेक्टिव को हम देखेंगे। तो आप लोग सेशन को लाइक करते चलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करते चलिएगा। यदि जिस क्वेश्चन का आंसर आपको पता हो तो आप आंसर हमारे साथ कमेंट सेक्शन में करते चलिएगा। अब आइए ऐप के बारे में आपको बता देते हैं। आपको बता दें कि इस ऐप में आपको सभी विषय का, यानी इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम में जितने भी विषय में से किसी भी विषय की यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो उसका VVI objective question का PDF, VVI subjective question का PDF, quick revision notes, model paper का PDF, class notes, online test, ये सारी सुविधाएं आपको बिल्कुल यहाँ से फ्री में मिल रही है, जो कि बहुत ही बड़ा सपोर्ट है LGR study के द्वारा। तो आप लोग इस ऐप को आज ही डाउनलोड करें। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और प्ले स्टोर से जाकर भी आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। ये अब करते हैं क्वेश्चन की शुरुआत। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से महिला संत कौन थी? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा अंडाल। अंडाल को दक्षिण भारत का मीरा भी कहा जाता था और इनका एक बुक है जिस बुक का नाम है थिरुपाई। क्या नाम है? थिरुपाई इनके बुक का नाम है और दक्षिण के मीरा के नाम से इन्हें जाना जाता है। बारह अलवार संतों की संख्या थी जिसमें से एक नाम था अंडाल। तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरे नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, धम्म की शुरुआत किसने की थी? आप सभी को पता होगा कि अशोक द्वारा धम्म की शुरुआत की गई थी। जब कलिंग युद्ध वो जीते और उनसे आहत होकर इतनी मृत्यु हुई इस युद्ध में, इतना अहिंसा हुआ, इससे देखकर उन्होंने धम्म को न अपना लिया, बौद्ध धर्म को अपना लिया और धम्म नीति को अपनाया, जिससे उन्होंने शस्त्र त्याग कर दिया। भेड़ी घोष के जगह पर धम्म की उन्होंने अनुकरण किया और इस दिन से उन्होंने मारघात करना बंद कर दिया। तो क्या हो जाएगा? सी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य के पोता थे कौन? अशोक। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या जो है वो अट्ठारह है। कितनी है? पुराणों की संख्या अट्ठारह है। वहीं वेदों की संख्या यदि आपसे पूछा जाए तो वेदों की संख्या टोटल चार है, अट्ठारह पुराण और चार वेद। तो बीस का बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। वैसे वेद के बारे में हम आगे भी चर्चा करेंगे। चौथा नंबर क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त की तुलना किस यूरोपीय शासक से की जाती है? समुद्रगुप्त की तुलना जो है वो किन से की जाती है? हिटलर से की जाती है, नेपोलियन से की जाती है, बिस्मार्क से की जाती है या फिर मुसोलिनी से की जाती है? तो आपको बता दें समुद्रगुप्त को भारत के नेपोलियन के नाम से जाना जाता है। भारत का नेपोलियन यदि पूछा जाए तो समुद्रगुप्त इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसलिए क्या होगा? नेपोलियन बी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। अब पाँचवें नंबर क्वेश्चन को हम देखेंगे। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? इनके मंत्री जो थे उनका नाम था पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र शुंग ने इनकी हत्या करके शुंग वंश की स्थापना की थी। तो बृहद्रथ जो थे लास्ट थे मौर्य वंश के। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, मौर्यकालीन टकसाल का प्रधान कौन होता है? तो सबसे पहले आपको ये जानना है कि टकसाल क्या होता है। टकसाल का मतलब होता है सिक्का, नोट। तो इसके प्रधान कौन थे? तो आपको बता दें इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो होगा लवण्याध्यक्ष। कौन होगा? सॉरी, इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो पान्याध्यक्ष होगा। कौन होगा? पान्याध्यक्ष, यानी कि सी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, मौर्य वंश की राजधानी कहाँ थी? मौर्य वंश की राजधानी जो थी वो पाटलिपुत्र यानी कि पटना थी। न विदिशा थी, न राजगीर थी, न दिल्ली थी। पटना मौर्य वंश का राजधानी था। तो सी इसका परफेक्ट आंसर होगा। आप लोग देखते चलेंगे और सेशन को लाइक करते चलेंगे। मौर्यकालीन कलिंग राज्य कहाँ स्थित था? यानी कि मौर्य के समय में कलिंग जिसको, जिस पर विजय प्राप्त करके अशोक सम्राट ने धम्म की नीति अपनाई थी, वो कलिंग आखिर था कहाँ? तो इसका कुछ हिस्सा बंगाल में भी था, मध्य प्रदेश में भी था और इसका पूरा हिस्सा जो है वो अभी उड़ीसा में है। कहाँ है? उड़ीसा में है। तो सी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, सी उड़ीसा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, मौर्य प्रशासन में समाहर्ता कौन था? मौर्य प्रशासन में समाहर्ता की उपाधि किसे दी गई थी? तो राजकीय कर संग्रह अधिकारी जो थे, टैक्स वसूलने वाले जो थे, उन्हें समाहर्ता कहा जाता था। तो बी क्या हो जाएगा? बी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को पता हो तो कमेंट सेक्शन में फटाफट करते चलिएगा। और ये क्वेश्चन है, मौर्य काल में बृहदेय क्या था? मौर्य काल में बृहदेय जो था वो क्या था? पशु दान था, कौन सा दान था, या फिर धन दान था, भूमि दान था, कृषि दान था? तो मौर्य काल में ब्राह्मणों को जो भूमि दी जाती थी, पंडितों को जो भूमि दी जाती थी, गांव के गांव दान कर दिए जाते थे, उसे बृहदेय यानी कि ब्राह्मण को दिया हुआ भूमि कहा जाता था। तो सी इसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा, भूमि दान। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, सोलहवां नंबर क्वेश्चन, अशोक का व्यक्तिगत धर्म क्या था? अशोक का व्यक्तिगत धर्म जो था वो बौद्ध धर्म था। कौन सा धर्म था? बौद्ध धर्म था। और कलिंग के युद्ध के बाद इन्होंने बौद्ध धर्म को अपनाया था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अशोक ने महेंद्र और संघमित्रा को प्रचार के लिए किस देश में भेजा था? जापान में, मिस्र में, वर्मा में या सिंहल द्वीप में? तो आप जापान जानते हैं, मिस्र को भी जानते हैं, वर्मा को भी जानते हैं, लेकिन ये सिंहल द्वीप जो है इसे क्या आप जानते हैं? बिल्कुल नहीं जानते हैं। तो हम आपको बताते हैं कि सिंहल द्वीप किसे कहा जाता है। श्रीलंका को सिंहल द्वीप कहा जाता है। और अशोक की जो सबसे बड़ी बेटी थी उसे संघमित्रा और पुत्र महेंद्र को इन्होंने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका यानी सिंहल द्वीप भेजा था। तो डी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अशोक किस वंश का शासक था? अशोक जो था वो किस वंश का शासक था? इस अशोक के बारे में हम कई क्वेश्चन को रिपीट कर चुके हैं, इसलिए आपको जल्द से बताना है कि ये किस वंश का शासक था। नंद वंश का था, मौर्य वंश का था, गुप्त वंश का था या फिर चोल वंश का था। इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अशोक कौन से बुद्ध भिक्षु के प्रभाव में आकर बौद्ध धर्म का समर्थक बन गया, यानी कि किस भिक्षु के प्रभाव से वो बौद्ध धर्म को अपना लिया? तो इसका परफेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो उपगुप्त होगा। क्या होगा? उपगुप्त, यानी कि ए इसका परफेक्ट आंसर होगा, उपगुप्त। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। उत्तरी पश्चिमी भारत के से प्राप्त अशोक के अभिलेखों में लिपि का प्रयोग किया गया है, यानी कि उत्तरी भारत से अशोक के जो अभिलेख मिले हैं उनमें किस भाषा लिपि का उपयोग किया गया है, किस लिपि में लिखा गया है ये स्तंभ? तो आपको बता दें ये खरोष्टी लिपि में लिखा गया है। किस लिपि में? खरोष्टी लिपि में लिखा गया है, इसलिए ये इसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा। पश्चिम भारत में जो भी अशोक के अभिलेख मिले हैं वो किस लिपि में मिले हैं? खरोष्टी लिपि में मिले हैं। इक्कीसवें नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, अशोक के कुल कितने अभिलेख अभी तक प्राप्त हुए हैं? यानी कि इतिहासकारों द्वारा जो खोजा गया अशोक का अभिलेख है वो उसकी संख्या कितनी है, कितने अभिलेख को इतिहासकार खोज चुके हैं? पैंतीस, तीस, चालीस या चौवालीस। आपकी राय क्या है? हमारी राय है डी, यानी कि चौवालीस अभिलेख अभी तक खोजे जा चुके हैं। तो इक्कीस का डी परफेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अशोक द्वारा प्रचारित बौद्ध धर्म कहाँ प्रचलित था? तो अशोक द्वारा प्रचारित बौद्ध धर्म जो था इसके बारे में भी हम अभी चर्चा किए हैं कि उन्होंने अपनी पुत्री संघमित्रा और पुत्र महेंद्र को कहाँ भेजा था? संघल द्वीप यानी कि श्रीलंका भेजा था। तो इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी। अगले क्वेश्चन को देख लीजिए। अशोक किस वंश का शासक था? अशोक जो था वो किस वंश का शासक था? तो नंद वंश का शासक नहीं था। नंद वंश के धनानंद को मारकर मौर्य वंश की स्थापना हुई थी और मौर्य वंश का शासक कौन था? अशोक था। तो बी इसका परफेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। चौबीसवां नंबर क्वेश्चन है, जीवक ने वैद्य की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की थी? सबसे पहले आपको ये जानना है कि आखिर जीवक थे कौन। तो ये एक डॉक्टर थे और महात्मा बुद्ध के पर्सनल डॉक्टर थे। किसके? महात्मा बुद्ध के पर्सनल डॉक्टर थे जीवक। और ये जो शिक्षा प्राप्त किए थे डॉक्टर का यानी कि चिकित्सा विज्ञान का, वो प्राप्त किए थे तक्षशिला से। तक्षशिला से प्राप्त किए थे और बाल रोग के ये स्पेशलिस्ट थे, शिशु के स्पेशलिस्ट डॉक्टर थे। वैसे तो बौद्ध, वैसे तो महात्मा बुद्ध के ये पर्सनल डॉक्टर थे, लेकिन शिशु रोग विशेषज्ञ ये थे। तो क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो पाटलिपुत्र यानी कि सी इसका परफेक्ट आंसर होगा। अब लास्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं और लास्ट क्वेश्चन जो है, जीवक कहाँ का रहने वाला था? ये भी हम आपको पिछले क्वेश्चन में बता देते, लेकिन हमें पता था कि जीवक के बारे में एक और क्वेश्चन आगे भी है और ये लास्ट क्वेश्चन है, जीवक कहाँ का रहने वाला था? तो राज पाटलिपुत्र में आकर के इन्होंने शिक्षा ग्रहण की थी, चिकित्सा की, और ये रहने वाले कहाँ के थे? राजगृह की रहने वाले थे। तो डी इसका परफेक्ट आंसर होगा। अब पुनः हम LGR Study App के बारे में आपको बता देते हैं। यदि आप लोग शुरू में नहीं देखे तो इस बार ज़रूर देखिएगा कि इस ऐप में कितनी सारी सुविधाएं हैं। इस ऐप में आपको सभी विषय का, चाहे साइंस हो, आर्ट्स हो, कॉमर्स हो, का VVI objective question का PDF, VVI subjective question का PDF, quick revision notes, model paper का PDF, class notes, online test, इतनी सारी सुविधाएं आपको बिल्कुल फ्री में मिल रही है। तो आप इस ऐप को ज़रूर इंस्टॉल करेंगे। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं और प्ले स्टोर से भी जाकर LGR Study App आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो यदि अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और LGR Study को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल जो LGR Study के नाम से, फेसबुक पेज को आप लाइक कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पर जा कर के हमें फॉलो कर सकते हैं और वेबसाइट को विजिट करके आप बहुत सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। थैंक्स।